आज हमारे किचन में बनने जा रहा है शाम का नाश्ता। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, Sony Meals में आपका स्वागत है। इस जगह मिक्सिंग बाउल में एक कटोरी बेसन, अब इसमें कुछ मसाले मिलाएँगे। हल्दी आधा चम्मच, जीरा आधा चम्मच, लहसुन का पेस्ट आधा चम्मच, आदि का पेस्ट आधा चम्मच। इस जगह तीखी लाल मिर्च है, अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें दो हरी मिर्च डाल देंगे, जो बारीक कटा हुआ है, और इधर कड़ी पत्ता के दो डंठल लिए हैं, उसके पत्ते को बारीकी काट कर डाल देना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। काली मिर्च थोड़ा सा डालेंगे, स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है सारे सामग्री को। मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। यदि पहली बार आप बना रहे हो तो थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के बनाइएगा, नहीं तो घोल जो है बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। हमें ज़्यादा पतला और ज़्यादा गाढ़ा नहीं चाहिए, मीडियम में चाहिए। और अच्छे से पानी डाल के इसे घोल तैयार कर लेंगे। जो घोल तैयार हो चुका है इस जगह, अब ब्रेड के चार पीसेस लिए हैं और उसे चक्कू से एक ब्रेड के पीस में चार भाग कर लेना है। इस तरह सारे को कर लेना है। इस जगह बेसन के घोल में थोड़ा सा कस्तूरी मेथी क्रश करके डाल देंगे। इसलिए डालना है कस्तूरी मेथी के बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। इस जगह मीठा सोडा चुटकी भर डाल के उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब ब्रेड के जो पीसेस कट करके रखे हैं और इधर कढ़ाई में रिफाइंड गर्म होने के लिए रखे हैं, अब उसमें इस तरह से बेसन में डालेंगे ब्रेड के पीस को और इस तरह से चम्मच की सहायता से इसे निकाल कर इस तरह से आप चम्मच से भी डाल सकते हैं। और एक पहले ही डाल चुके थे जो वीडियो ऑन करना भूल गए थे। चम्मच से डालने से क्या होता है कि बेसन जो है थोड़ा थोड़ा बुरादा की तरह ज़्यादा गिरता है और हाथ से इस तरह से उलट पुलट करके बेसन में और तब डालेंगे तो वे ज़्यादा बेसन इसमें कढ़ाई के अंदर छोटा छोटा नहीं आता है, नहीं गिरता है। इसलिए आप हाथों से डालें तो ज़्यादा अच्छा है और इसे उलट पुलट करके और इसे तल लेना है। अब तला चुका है तो कढ़ाई से अब इसे निकाल लेंगे। कढ़ाई में ध्यान रखना है कि तिरछा करके ही इसे निकालना है, क्योंकि जो एक्स्ट्रा रिफाइंड है वो कढ़ाई के अंदर ही निकल जाए। और निकालते वक्त प्लेट में टिश्यू पेपर रख लेंगे, उसके बाद निकालेंगे। जो एक्स्ट्रा रिफाइंड है वह टिश्यू पेपर में आ जाएगा सारा। इस तरह को तल लेना है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं, खाएं। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।